बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम welcome back to channel cook with Salma. तो आज हम बनाने वाले हैं gajar ka halwa. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। सबसे पहले हमने यहाँ पे गाजर को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अभी हम इन गाजरों को घी के साथ अच्छे से भून लेते हैं ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। हमने यहाँ पे पैन में करीबन दो से तीन चम्मच घी डाला है। घी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इसलिए हम घी थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। घी को थोड़ी देर मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। हमने यहाँ पे फ्लेम को मीडियम पे रखी है ताकि हमारा घी जले ना। अभी हम इसमें ग्रेट किया हुआ गाजर डालेंगे। हमने यहाँ पे करीबन 10 से 12 गाजर लिया हुआ है, इसको अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अभी हम इसको अच्छे से डाल लेंगे घी में। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी के साथ गाजरों को मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें एक कप दूध डाल लेंगे। ये छोटे साइज़ का एक कप है। दूध डालने से गाजर अच्छे से गल जाते हैं और सॉफ्ट हो जाएंगे। अभी हम दूध डालने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर कर इसको अच्छे से कुक होने देंगे 10-15 मिनट के लिए। आप चाहें तो कुकर में भी बना सकते हैं, पर उससे अच्छा टेस्ट नहीं आता है। अभी हम इसको ढककर 10-15 मिनट के लिए पका लेंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब देख सकते हैं हमारे गाजर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और थोड़ा सा दूध बचा हुआ है, उसको भी हम रिड्यूस कर लेंगे। एक बार ज़रूर से ट्राई करें इस रेसिपी को और कमेंट में ज़रूर बताएं। अभी हम इसको और पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए हमारा गाजर सारा सॉफ्ट हो गया है और जो दूध था वो भी रिड्यूस हो गया है। हमें बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं बनाना है गाजरों को, थोड़ा सा मॉइस्चर रखना है, वरना हमारा हलवा टेस्टी नहीं बनेगा। अभी हम इसमें चीनी डालेंगे, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। हम यहाँ पे ये एक कप डाल रहे हैं चीनी इस कप से। चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाजर के साथ। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है गाजर के हलवे के साथ और कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है गाजर के हलवे का। अभी हम इसको और थोड़ी देर मिक्स करेंगे। हमने यहाँ पे फ्लेम को हाई पे रखी है।
चीनी डालने के बाद अभी हम इसमें 150 ग्राम्स khoya डाल लेंगे। गाजर के हलवे में khoya ज़्यादा डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास है तो डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। आप चाहें तो मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। खोए को हलवे के साथ मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगता है तो हम इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर लें। हमारा हलवा ऑलमोस्ट तैयार है। अभी हम इसमें और दो चम्मच घी डाल लेंगे ताकि घी की खुशबू अच्छे से आ जाए हलवे में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम और फाइव मिनट्स के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पर और हमारा हलवा तैयार हो जाएगा।
तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म gajar ka halwa. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।